ओम शांति। छोटी सी उम्र थी, दसवीं के पेपर देने के बाद हमारे फादर ने कहा, हमारा एक सेंटर है मंडी में brahmakumaris का। हम brahmakumaris के बारे में नहीं जानते थे, हमारे फादर brahmakumaris से जुड़े हुए थे पहले से ही। तो उन्होंने कहा कि चलो आपको सेंटर दिखाते। और उस टाइम शिवरात्रि, मंडी की शिवरात्रि फेमस है और शिवरात्रि का प्रोग्राम, मेले चले हुए थे वहाँ। तो उस समय उन्होंने कहा कि चलो मंडी जाकर के आते हैं, देख के आते हैं। तो मुझे, हमने अपने गांव से, लौकिक घर हमारे गांव में थे, तो एक कहावत में हमारे बोलते हैं कि गांव में कि जैसे अपने गांव से थोड़ा सा दूर एक शहर है बलद्वाड़ा, तो बलद्वाड़ा से आगे हमने शहर नहीं देखा और पतासे से ज्यादा मिठाई नहीं देखी, और उसके बावजूद कहा कि मंडी जाना है। और गांव में ही रिश्तेदारी सारी रहती थी, तो कभी शहर से, गांव से शहर कभी गए नहीं थे। तो पहली बार जब मंडी गए तो हमने भी फादर को कहा ठीक है चलते हैं। तो जैसे छोटे से थे, जैसे उन्होंने जिधर को मोड़ा तो हम चल दिए। पेपरों के बाद बीच में काफी टाइम होता है कि प्लस वन में एडमिशन लेने के लिए, तो उसके बीच में जैसे हम मंडी आए तो मंडी वाले दीदी जी को देखा और सारा परिवार देखा तो बहुत अच्छा लगा। जैसे एक अलौकिकता, एक अलौकिक माहौल, गांव का माहौल और एक ये ईश्वरीय परिवार का माहौल, दोनों में बहुत फर्क था। तो बहुत जैसे दीदी को देखते ही एक बहुत अपनापन और एक खींच हुई कि यहाँ कहीं कोई अपने रहते हैं, जैसे ऐसा नहीं लगा कि कहीं दूसरी जगह आए। तो जैसे पिताजी ने बात की दीदी से कि कुछ समय इनको यहाँ रखो तो थोड़ा सेंटर का माहौल और एक ज्ञान से परिचित होंगे, देखेंगे कि क्या है ये जीवन और ये ज्ञान क्या है। तो जैसे उन्होंने कुछ दिनों के लिए मुझे वहां छोड़ा तो मैंने भी सहज हाँ कर ली। हालांकि कोई ज्ञान नहीं लिया हुआ था, कोई ज्ञान, हमारे ज्ञान का क्या सब्जेक्ट है, ज्ञान क्या है, किसी भी तरह का। घर में एक पत्रिका आती थी, उसमें जरूर हम दीदियों के, दादियों के फोटो देखा करते थे। पत्रिका में कभी कोई लेख पढ़ लिया, बहुत मुश्किल से रेयर, क्योंकि इतना इस चीज के बारे में पता ही नहीं था। तो जब सेंटर में आए तो सेंटर का बहुत अच्छा माहौल लगा और उस कारण से जैसे सेंटर के उस परिवार से एकदम जैसे अपनापन फील हुआ और उसमें हम जुड़ गए और रहना शुरू किया। तो उसके बाद जैसे जाने की बात आती थी तो मैं कहती थी अभी नहीं जाना, अभी थोड़ा और रुक लेते हैं। तो मैं जैसे ही सेंटर आई तो तीन महीने लगातार मैं सेंटर रही। उसके बाद मैं सेंटर से जब घर गई तो घर में मैं सबसे बड़ी थी। <clears throat> तो घर में जैसे सेंटर के माहौल में ढलते ढलते तीन महीने में ये एक अच्छा एक अलौकिक एक जो एक वातावरण होता है और उसका जो एक छाप और प्रभाव अपने जीवन में होता है। तो मैंने देखा कि जैसे घर गई तो एक लौकिक परिवार में छोटे भाई बहने, हमारा परिवार बहुत बड़ा है और चाचे ताऊ सबके बच्चे इकट्ठे हुए, मैं सबसे बड़ी थी घर में, तो वो सब इतने समय के बाद उन्होंने मुझे देखा, क्योंकि हम कभी अलग हुए ही नहीं, कहीं जाते ही नहीं थे, रिश्तेदार के भी जाते तो सुबह जाते शाम को आ जाते, तो वो सब रोने लगे और मैं साथ में खड़ी होकर उनको देख रही हूँ। तो मुझे लगा, एक भाई जी मुझे छोड़ने गए, क्योंकि शहर से गांव काफी दूर था, तो मुझे छोड़ने गए वो घर में कि इनको छोड़ के आते, तो वो देख रहे हैं कि ये किसी को भी पकड़ नहीं रही है। तो मुझे लगा कि इन सबको ये रो रहे हैं मुझे देख के, क्योंकि उनको मोह आ रहा है, और मैं सोच रही थी मैं इन सबको कैसे हैंडल करूं, इतने सब आठ दस भाई बहने वो आसपास के सारे इकट्ठे हो गए। तो ऐसे जैसे वो भाई जी बोल रहे हैं तो अपने आप को ब्रह्मा कुमारी समझती है, लेकिन ये तेरे भाई बहन है तुम इनको पकड़ो। तो मुझे लगता कि है तो मेरे भाई बहन है, लेकिन मैं इन सबको एक साथ तो नहीं मना सकती। तो ऐसे करते करते तीन महीने पहली बार ही जैसे सेंटर आए, उसके बाद पहली बार मैं तीन महीने बाद ही घर गई। तो ऐसा लगता था कि शायद वो परिवार के साथ संबंध जो था वो मैं जब तक वहां थी दस पंद्रह सोलह साल तक, उसके बाद जैसे एक ईश्वरीय परिवार के साथ इस परिवार के साथ संबंध हुआ। तो उसके बाद भी मैं घर गई तो एक दिन रही मैं, दू, दूसरे दिन फिर वापस आ गई सेंटर। और उसके बाद सेंटर में रह करके एक साल आ, मैं स्कूल गई, लेकिन उसके बाद फिर कॉलेज स्कूल छोड़ दिया, कॉलेज नहीं गई। तो तब से और आज तक <clears throat> तीस साल हो गए। इक्यानवे में मैं सेंटर में आई थी और आज दो हज़ार बाईस चला हुआ है और आज तक बाबा के घर में सेवाएं दे रहे हैं। और उसके बाद का जो अनुभव है वो बहुत लंबा है। फिर कैसे एक साल मैं जैसे वहां सेंटर में ही रही और सेंटर में ही रह के पढ़ाई की, उसके बाद फिर हमारी माउंट आबू में ट्रेनिंग होती है तो ट्रेनिंग में कन्याओं की ट्रेनिंग में गए और उसके बाद फिर बेहद की सेवाओं में चले गए। आ, मैं ग्यारह साल लुधियाना रही, फिर उसके बाद मैं दो हज़ार दो में अपने सुंदरनगर आई और सुंदरनगर में अभी बीस साल से इक्कीस साल से सुंदरनगर में ही सेवाएं दे रही हैं और आज भी सुंदरनगर में ही वर्तमान समय में सेवाएं चल रही है। और बहुत अच्छा बाबा का एक परिवार, एक अलौकिक परिवार मिला। और ये हम ये कहते थे कि बचपन से ही जैसे हम इधर आए, बाद में हम सोचते थे कि हम इतने पितृ भक्त थे कि फादर ने रास्ता दिखाया, शायद वो कहीं दूसरी तरफ को भी ले जाते तो शायद उधर को भी हम चले जाते, लेकिन ये हमारा भाग्य था कि ईश्वरीय एक मार्ग मिलना था और उस मार्ग पर हमने चलना था और उस मार्ग पर आज चल रहे हैं। और बहुत अच्छी एक हमारी ये हम कहें कि पूर्व जन्म का एक पुण्य जागृत हुआ, या उसको हमने अपने कर्मों द्वारा या ईश्वरीय श्रीमत द्वारा उसको आगे बढ़ाया और आज उसके ऊपर हम चल रहे हैं। और बहुत तीस साल का सफर एक बहुत एक सुखद और एक स्मूथ सफर जिसको कहेंगे कि ऐसी जीवन हर बहनों को, माताओं को मिले जैसा हमें ये जीवन मिला है और ईश्वर ने हमें अपना बनाया। तो मेरी तो यही शुभ भावना है कि औरों को भी ऐसा जीवन मिले और ऐसा सुखमय रास्ता मिले जिसमें चलते हुए अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाएं। बाकी वर्तमान समय में अभी शिवरात्रि नजदीक आ रही है और शिवरात्रि का त्योहार हम सभी भारतवासी मनाते हैं और कहते हैं शिव का डमरू डमडम बोले, अगम निगम के सब भेद खोले। तो कब वो शिव का डमरू बजा था और कब वो आगे पीछे के जो भी भेद थे, राज थे, वो खुले थे। तो मैं तो कहूंगी कि इस समय वो शिव का डमरू सच में बज रहा है और सारे सृष्टि चक्कर के जो चारों युगों का एक चक्कर है या इसको कहेंगे सतो सतो रजो तमो का जो चक्कर है, ये चक्कर कैसे घूमता है, कैसे इस चक्कर के अंदर हम सब आत्माएं पार्ट प्ले करती हैं, खेल खेलती हैं, वो परमात्मा पिता आकर के <clears throat> जब वो ज्ञान का अपना डमरू बजाते हैं तो वो सारे राज खोलते हैं। तो शिवरात्रि का त्योहार उन्हीं की यादगार में हम कहते हैं शिव जयंती। तो शिव का जन्म रात्रि को हुआ या दिन में हुआ, जितने भी महान पुरुष संसार में हुए तो जरूरी नहीं जन्मदिन उनका रात को हुआ या दिन को हुआ, लेकिन हर एक के जन्म के साथ दिन लगा, कभी भी रात्रि शब्द नहीं लगा। श्री कृष्ण का जन्म रात के बारह बजे को हुआ, लेकिन हम कहते हैं कृष्ण जन्माष्टमी। अब कृष्ण जन्माष्टमी उसके लिए भी कभी रात शब्द नहीं कहा, लेकिन शिव के अवतरण के लिए रात्रि शब्द क्यों कहा? तो हमारे शास्त्रों में एक मान्यता है कि सतयुग और त्रेता दिन है, द्वापर और कलयुग रात है। तो कौन सी रात में परमात्मा शिव सृष्टि पर आते हैं? तो वो कलयुगी रूपी रात में, अज्ञानता की रात में, पापाचार भ्रष्टाचार की रात में, जो काम आगे चोरी होते थे, छिपके होते थे, रात को होते थे, वो काम अगर दिन में होने लगे, सामने होने लगे, हर व्यक्ति आंखों से देख रहा है कि गलत हो रहा है और देखे हुए भी अनदेखा करे, तो ऐसे ही समय को रात का समय कहते हैं। तो इसी रात्रि के समय, ऐसी अज्ञानता के समय वो परमपिता परमात्मा इस सृष्टि पर आते हैं और आकर के <clears throat> सारे राज खोलते हैं, जिसके यादगार में आज हम मंदिरों में देखते हैं कि सारी रात लोग जागरण करते हैं। तो जागरण जो है वो किस चीज का प्रतीक है? क्या एक रात जागने से क्या परमात्मा शिव भोलानाथ खुश हो जाएगा? अगर एक रात जागने से खुश हो जाता तो शायद हम देखते हैं कि हर वर्ष हम शिवरात्रि मनाते हैं और इतने भक्त गण सारी रात जागरण करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि संसार का अंधकार, संसार से अत्याचार और पापाचार नहीं कम होता। तो बाहरी जागरण करने से, बाहरी रूप से ढोलकी छेना बजाने से या बाहरी रूप से भजन कीर्तन करने से अगर पाप दग्ध हो जाते, दलिदर मिट जाता, तो ये दुनिया शायद आज तक काफी अच्छी हो जाती। दुनिया में बहुत एक जो हम चाहते हैं सत्यता, पवित्रता, खुशी, शांति आ जाती। लेकिन एक दिन का जागरण नहीं, यहाँ सदा काल का जागरण चाहिए। हमें अपनी आत्मिक ज्योति को जगाना होगा, ना कि स्थूल जागरण करना होगा। अंदर से हमें ज्ञान का मंथन और चिंतन करना होगा, ज्ञान के साज और बाज बजाने होंगे, तभी हम जागृत हो सकते हैं। अगर बाहरी रूप से हम मुख से भजन गा लें और हाथ, हाथों से साज बाज बजा लें तो शायद हमारी चेतनता जागृत नहीं होती। लेकिन ज्ञान के चिंतन से, ज्ञान के मंथन से, उस ईश्वर की याद से हम अपनी चेतनता को, अपनी आत्मा को जागृत कर सकते हैं और सच्ची शिवरात्रि मना सकते हैं। सच में उस परमात्मा शिव के ऊपर जो हम एक रस्म निभाते हैं कि जल पान, कच्ची लस्सी चढ़ानी है, तो बाहरी रूप में हम मिलावट वाली चीजों को उसके ऊपर नहीं चढ़ाते हैं। लस्सी तो एक मिलावट का ही प्रतीक है जो संसार में हर तरह से हमारे विचारों में, हमारे संस्कारों में भी, जो हमारी दैवी संस्कार थे, आत्मा के सतो प्रधान संस्कार थे, उनमें तमो प्रधानता के संस्कार मिक्स हो गए हैं। और बाहरी रूप में भी संसार में कितनी तरह की मिलावट और कितनी तरह की हेरा फेरी, चोरी, सब तरह की मिलावट हो गई है। अगर वो बाहरी रूप की जो अशुद्धि आ गई है, मिलावट हो गई है, उसको उस परमात्मा शिव के ऊपर चढ़ाएं तो शायद वो खुश हो जाए। बाकी कच्ची लस्सी चढ़ा के, दूध और पानी चढ़ा के, एक दूध वाला भी पानी अगर दूध में पानी मिला के देता है तो हम कहते हैं जी हम पैसा आपको दूध का देते हैं, पानी का नहीं देते हैं। लेकिन हम शिव को खुश करने के लिए कच्ची लस्सी चढ़ाते हैं। तो वास्तव में वो परमात्मा कैसा भोला भंडारी है कि वो कच्ची लस्सी से खुश होता है, एक अक और धतूरे से खुश होता है, एक बेर से खुश होता है। उसके ऊपर वो बाकी चीजें क्यों नहीं जो हम और मंदिरों में जाकर के देवी देवताओं के मंदिरों में चढ़ाते हैं। वास्तव में उसको जो है, जो हमारी विकृतियां हैं, बुराइयां हैं, अंदर का कड़वापन है, अंदर का जहरीलापन है, या जो ऐसी चुभन वाली चीजें जो एक दूसरे को तंग करती रहती है, धतूरा, वो उसके ऊपर अर्पित करें। अपनी विकृतियों को, अपने व्यर्थ को, अपने आक्रोश को उसके ऊपर अर्पित करें तो परमात्मा खुश हो जाएगा। और यही वास्तव में सच्ची सच्ची दिवाली, सॉरी शिवरात्रि होगी। ओम शांति।